दोस्तों नमस्कार। राजनीति के अंदर नारे दिए जाते हैं, राजनीति के अंदर मुद्दे तैयार किए जाते हैं, राजनीति के अंदर नारे गढ़े जाते हैं और फिर उन पर काम करना शुरू किया जाता है। आपको ध्यान होगा कि जब लोकसभा का चुनाव शुरू हुआ था देश के अंदर, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संसद में भी और संसद के बाहर भी 400 पार का नारा दे दिया था। उससे पहले अगर देखें तो कई बार मोदी और अमित शाह नारे देते रहे, लेकिन अब की बार बारी शायद कांग्रेस की है। नारे गढ़ने की बात शायद अब की बार कांग्रेस की है। हरियाणा विधानसभा चुनाव था 2019 में और उस चुनाव के अंदर देश के गृह मंत्री अमित शाह ने और हरियाणा के तब के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने नारा दिया था कि अब की बार 75 पार, यानी कि हरियाणा की 90 सीटों में से 75 विधानसभा सीटों को टारगेट किया था। बात बनी नहीं थी, 75 पार का नारा 40 तक जाकर रुक गया था। और जो अब की बार भारतीय जनता पार्टी का प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का जो नारा था 400 पार वाला, वो 300 से भी नीचे रुक गया। लेकिन मैंने आपसे कहा कि अब की बार नारे गढ़ने की बारी शायद कांग्रेस की है। मैं आपसे इसलिए कह रहा हूं कि कल कांग्रेस की बैठक थी। हरियाणा के विधानसभा चुनाव को लेकर के कांग्रेस के राष्ट्रीय हरियाणा के विधानसभा चुनाव को लेकर कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे से लेकर और हरियाणा कांग्रेस के कई छोटे बड़े नेताओं, तमाम लोगों ने, 40-45 लोगों ने बैठकर मंथन किया कि हरियाणा के अंदर कैसे होगा। और उस बैठक के अंदर बताया जा रहा है कि एक नारा दिया गया कि अब की बार 70 पार। ये बात राहुल गांधी जी ने कही। राहुल गांधी जी ने कांग्रेस के नेताओं को टारगेट दे दिया, हरियाणा कांग्रेस के नेताओं को। दरअसल उस बैठक के अंदर हरियाणा कांग्रेस के तमाम नेता मौजूद थे। भूपेंद्र सिंह हुड्डा भी थे तो कुमारी सैलजा भी थी, चौधरी उदयभान भी थे तो उनके सामने तमाम और नेता भी थे। और उस बैठक के अंदर राहुल गांधी ने, मल्लिकार्जुन खड़गे ने, केसी वेणुगोपाल ने कांग्रेसियों को संदेश दिया कि आपसी गुटबाजी को खत्म करें। दोस्तों, हरियाणा के अंदर कांग्रेस की गुटबाजी की बात हमेशा चलती रहती है। वैसे मैं आपसे कई वीडियोस में मैंने कहा है कि पार्टी में चाहे कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, गुटबाजी तो सभी में होती है। किसी में कुछ ज़्यादा होती है, किसी में कुछ कम होती है। किसी पार्टी की गुटबाजी को बड़ा चढ़ाकर दिखाया जाता है तो किसी को कहीं छुपा दिया जाता है। लेकिन कांग्रेस की बात मैं कर रहा हूं तो राहुल गांधी ने उस बैठक के अंदर बताया जा रहा है, ये कहा कि कांग्रेस के लोग अपनी आपस की गुटबाजी को खत्म करें, अपनी गुटबाजी बिल्कुल ना रहने दें। ये भी कहा गया कि मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर या सार्वजनिक मंचों पर पार्टी के नेता एक दूसरे के खिलाफ किसी भी प्रकार की बयानबाजी ना करें। ये भी संदेश दिया गया कि सभी नेता इकट्ठे होकर के और बेहतर से बेहतर कैंडिडेट ढूंढ करके उनके तमाम प्रकार के सर्वे करवा करके उनको फिर चुनाव मैदान में उतारें, ताकि रिजल्ट जो है वो बेहतरीन आए, क्योंकि हरियाणा के अंदर कांग्रेस ने अब की बार लोकसभा की पांच सीटें जीत ली। 2014 के लोकसभा चुनाव में कांग्रेस हरियाणा में केवल एक सीट जीत पाई थी और 2019 के चुनाव में उस एक सीट को भी हार गई, यानी कि रोहतक। लेकिन अब 2024 का जो चुनाव लोकसभा का हुआ, इसके अंदर कांग्रेस के पांच सांसद बन गए, पांच। दीपेंद्र हुड्डा सांसद बन गए रोहतक से, कुमारी सैलजा सांसद बन गई सिरसा से, सतपाल ब्रह्मचारी सांसद बन गए सोनीपत से, जेपी सांसद बन गए हिसार से और वरुण मुलाना सांसद बन गए अंबाला से। यानी कि जीटी रोड से लेकर के और बांगड़ जाट बेल्ट तमाम जगह कांग्रेस का अपना असर रहा। दो सीटें बहुत कम अंतर से हारी और चुनाव में मुकाबला सभी जगह हुआ। इसको लेकर के कांग्रेस के लोग दमादम हैं और Rahul Gandhi ने भी कहा कि कांग्रेस का जो प्रदर्शन था वो बहुत बेहतरीन था, सैंतालीस परसेंट तक आपने वोट ले लिए और इसके साथ ही कांग्रेसियों को टास्क दे दिया कि आगे आपको चुनाव में बेहतर से बेहतर करना है। Rahul Gandhi ने पांच मुद्दे भी दे दिए कांग्रेस के लोगों को। Rahul Gandhi ने कहा कि युवा के मुद्दे पर, किसान के मुद्दे पर, इसके साथ साथ अग्निपथ योजना, किसान के लिए एमएसपी और पहलवान बेटियों को मामले को लेकर के पांच मुद्दे कांग्रेस के लिए उन्होंने गढ़े और साथ साथ सत्तर पार की बात कही। ये कहा कि सत्तर पार करने का यानी कि सत्तर सीटें जीतने के लक्ष्य को लेकर के चुनाव मैदान में उतरें। वैसे दोस्तों आपको बताएं कि कांग्रेस के अंदर अगर हम गुटबाजी की बात करें तो जो मैंने आपको पहले ही बताया कि गुटबाजी तो हर पार्टी के अंदर है, हर राजनीतिक दल के अंदर है और इवन इतना ही नहीं, जो पारिवारिक क्षेत्रीय पार्टियां हैं उनके अंदर भी, परिवार के अंदर भी गुटबाजी होती है। चाहे आप उसे इंडियन नेशनल लोकदल पार्टी जो हरियाणा की पार्टी है, लोकदल मान लें आप उसे, जिसके अंदर से आप इनेलो और जेजेपी हो गई, चाहे वो चौधरी देवीलाल राजनीति करते थे तो उनके समय में चौधरी देवीलाल की राजनीति में ओम प्रकाश चौटाला और रंजीत चौटाला की राजनीति होती थी। जब वो पार्टी बट गई और ओम प्रकाश चौटाला सर्वे सर्वा हो गए तो फिर ओम प्रकाश चौटाला के बेटों के बीच में राजनीति शुरू हो गई, अजय और अभय सिंह की गुटबाजी वो भी चलती रही। और उसके बाद में फिर दुष्यंत दिग्विजय इधर हो गए, करण अर्जुन उधर हो गए और आगे आने वाले समय में आप देखेंगे तो अगर क्योंकि जब सत्ता होगी, जब पावर में होंगे तो फिर तमाम जगह ये अलग अलग गुट बन जाते हैं, दो भाइयों में भी बन जाते हैं। इसलिए गुटबाजी की बात को बहुत ज़्यादा गंभीरता से लेने की कोई ज़रूरत होती है नहीं। और मैंने जो कहा कि गुटबाजी हर पार्टी में, अब बात आ जाती है टिकट वितरण को लेकर के। टिकट वितरण को लेकर के Rahul Gandhi ने दोहरे संदेश दिए। एक तो उन्होंने ये कहा कि जो पिछली बार जो टिकटें लोकसभा की बटी उसको उन्होंने ठीक ठाक माना, ठीक ठाक आंका।
तो ये एक संदेश था कुमारी सैलजा के लिए जो लगातार कह रही हैं कि टिकटों का वितरण ठीक नहीं हुआ था। Rahul Gandhi ने कहा कि टिकटों का वितरण ठीक हुआ तो पांच सीटें जीत गए, लेकिन इसके साथ ही उन्होंने एक संदेश दूसरे ग्रुप को भी दे दिया कि विधानसभा चुनाव में बेहतरीन करने के लिए बेहतर से बेहतर सर्वे और आकलन के आधार पर टिकट दिए जाएं। दूसरा, Rahul Gandhi ने एक और संदेश दिया। वो संदेश ये था कि कांग्रेस छोड़ने वालों पर बड़ी चर्चा थी, किरण चौधरी पर बड़ी चर्चाएं थी, कुमारी सैलजा कई बार कह चुकी थी, तो उनको लेकर के Rahul Gandhi ने बड़ा स्पष्ट कह दिया कि जो लोग चले गए उनके बारे में चर्चा ना की जाए। ये भी कहा कि जो लोग बुरे दौर में पार्टी के साथ नहीं हो सकते उनके बारे में आगे जिक्र भी ना किया जाए। और इसके साथ साथ Rahul Gandhi ने एक खुला संदेश और भी दे दिया कि अगर कोई और भी जाना चाहता है तो जा सकता है, यानी कि दरवाजे खुले हुए हैं जाने वालों के लिए, दरवाजे तो खुले होंगे आने वालों के लिए भी, लेकिन ये भी संदेश दे दिया कि भाई ज़्यादा कोई बोहरावे में ना रहे, अगर किसी को जाना है तो वो जा भी सकता है। दोस्तों, सबसे बड़ी बात यह कि राजनीति के अंदर जो मैंने आपसे पहले कहा कि मुद्दे और नारे गढ़े जाते हैं, इसके साथ साथ हुआ जाता है हुआ ये करता है कि चुनाव जीतने की रणनीति बनाई जाती है। तो रणनीति बनाने के लिए कांग्रेस ने अपनी वो पहली बैठक की और उस पहली बैठक का संदेश आज कांग्रेस जनों के अंदर भी दिखाई दे रहा है। वैसे दोस्तों, आपको क्या लगता है कि आने वाले समय में क्या हरियाणा में कांग्रेस कितना बेहतरीन प्रदर्शन कर पाएगी? अगर Rahul Gandhi ने और कांग्रेस ने सत्तर पार का नारा दिया है तो ये सत्तर पार का नारा कामयाब हो सकता है या फिर इसकी भी हवा पुराने बीजेपी के नारों की तरह निकल जाएगी? और आपको क्या लगता है कि हरियाणा के अंदर अब की बार चुनावी संघर्ष कितना कठिन होगा? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए देखते रहिए Desh Rojana का यूट्यूब चैनल। सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही Desh Rojana की खबरें सबसे पहले देखने के लिए प्रेस कीजिए बेल आइकन।